हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कमल जोशी। दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करेंगे cooling tower को। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं cooling tower होते क्या हैं। cooling tower एक ऐसे मेथड है या एक ऐसा डिवाइस है जिससे हम वर्किंग फ्लूइड के टेम्परेचर को कम करते हैं। वर्किंग फ्लूइड का जो टेम्परेचर रहता है वो अलग अलग इंडस्ट्रियल यूज़ में हमारा हॉट हो जाता है। लाइक हमारी किसी स्पेशल टाइप हमारी मशीन्स रहती है उन पे जाता है, कंप्रेशर्स रहते हैं जो लिक्विड कूल्ड रहते हैं। तो वर्किंग फ्लूइड का जो टेम्परेचर रहता है उसके कांटेक्ट में आके हम गर्म गर्म हो जाता है। तो इसको ठंडा करने के लिए हमें cooling tower की ज़रूरत होती है। तो cooling tower जो हमारा रहता है उसका जो प्रिंसिपल रहता है वाटर को कूल करने का, वो जनरली रहता है एयर और वाटर को कांटेक्ट में लाके उसमें से जो एक्स्ट्रा हीट है उसे एक्सट्रैक्ट कर देना, उसे ही यही हमारा cooling tower का वर्किंग प्रिंसिपल रहता है। तो बात करते हैं जो हीट एक्सचेंजर में हमारा जो वर्किंग फ्लूइड हाईली टेम्परेचर आएगा वो सेपरेट होगा cooling tower के वाटर से, और जो cooling tower के कॉन्टैक्ट वाटर से कांटेक्ट में आएगा तो ये cooling tower के जो वाटर को है उसको भी हीट करेगा। तो जैसे ही ये हीट करेगा तो ये वाटर जो हमारा पंप है इसको धकेलता है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अलग अलग नोजल लगी हुई हैं, तो यहाँ पर से डिस्ट्रीब्यूट होगा ये। ये हमारे पूरे ये हमारे पूरे फिल्स को चला जाएगा, जो इसके नीचे फिल्स लगी हुई हैं। फिल्स जो जनरली हमारे यूज होती हैं वो वाटर को डिस्ट्रीब्यूट करेंगी और एयर के कांटेक्ट में मैक्सिमम हमारा जो है वाटर आएगा। ये जो है फिल्स होती है यहाँ पर। यहाँ पर जो हमारा वाटर होता है एयर के कांटेक्ट में सबसे ज़्यादा रहता है। ये देखिए, तो ये जो फ़ैन है, ये फ़ैन जैसे ही ऑन होगा तो ये यहाँ से जो एयर है वो एयर इन होगी और ये फिल्स के कांटेक्ट में आके वाटर यहाँ पर ठंडा होगा। यहाँ पर ये देखिए, ये डिमिस्टर है। डिमिस्टर जो हमारा ये होता है, अगर हमारा जो वाटर जो है हॉट रहता है तो हॉट रहेगा तो उससे इवेपोरेशन की प्रोसेस भी होगी, तो इसमें हमारा बहुत ज़्यादा पानी जो है ऊपर उड़ने लगेगा। तो ये डिमिस्टर हमारा पानी को उड़ने से उतना रोकता है, थोड़ा बहुत तो जाएगा लेकिन उतना नहीं जाएगा। फ़ैन हमारा बहुत ज़्यादा फोर्सफुली घूमेगा, तो इससे हमारा जो है जितना ज़्यादा अच्छा हमारा फ़ैन होगा उतना अच्छा हमारा कूलिंग का प्रोसेस होगा। तो ये सब चीज़ें भी अफेक्ट करती हैं। फ़ैन की स्पीड हो गया, आपका डिमिस्टर हो गया, जो इसमें फिल्स लगी हुई हैं, वो सब कुछ डिपेंड करता है। तो उसके बाद जो हमारा इसके कांटेक्ट में आएगा तो यहाँ पर हमारा क्या है कि यहाँ पर हमें कूल्ड वाटर मिलेगा, यहाँ पर ठंडा वाटर मिलेगा जो यहाँ पर जो हमारा नीचे टैंक है उसमें फिल होगा। जो टैंक का जो वाटर है उसके बाद टैंक का वाटर जो है पंप हमारा इसमें खींचेगा इस पानी को और फिर हीट एक्सचेंजर की जो प्लेट लगी हुई है उनके अंदर ले जाएगा और जो हीट एक्सचेंजर में जो हमारा जो वर्किंग फ्लूइड आ रहा है उसको ठंडा करेगा और उसके बाद ये ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहेगा चलता रहेगा। तो इसी तरीके से ये हमारा काम करता है। तो बात करते हैं तो हीट एक्सचेंजर का जो हमारा जो वाटर रहेगा उसके बाद ये क्या हो जाएगा, इसमें मैं शो कर देता हूँ, ये ये कूल हो गया। मेन्स यहाँ पर कूल जो वाटर है वो आगे बढ़ेगा हमारा फिर से उस प्रोसेस को, इंडस्ट्रियल जो हमारे मशीन्स वगैरह चल रही हैं उनको ठंडा करने के लिए। अब जो यहाँ पर हमारा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा मेकअप वाटर के लिए एक एक सप्लाई दिया हुआ है। मेकअप वाटर जो हमारा अगर बाई इवेपोरेशन तो हमारा चल ही रहा है तो उससे क्या होगा, वाटर की कम हो जाएगा जो हमारे पूरा प्रोसेस में हमारा घूम रहा है, तो इसे हम बीच बीच में पानी भी चढ़ा देंगे, इसमें पानी भी खोल देंगे जिससे पानी की इसमें कमी ना हो, पंप चलता रहे। और यह है हमारा ड्रेन। बाय the way हमें वाटर ट्रीटमेंट करवाना है तो इस ड्रेन से हम लोग पानी को बाहर निकाल सकते हैं और सफाई का काम या मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके का हमारा प्रोसेस रहता है किसी भी cooling tower में। तो दोस्तों thank you, please like and subscribe my video.